Hello everyone, good morning, welcome back to my YouTube channel, welcome back to my blog video. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। मैं भी इधर बिल्कुल ठीक हूँ। तो आ, मैंने अपने ब्लॉग की शुरुआत कर दी है एक न्यू डे के साथ, एक न्यू दिन के साथ। तो अभी फ़िलहाल मुझे छत पर जाना है। तो अचानक से कुछ काम कर रही थी और मुझे ध्यान भी आ गया था कि मुझे ना सीढ़ियों की सफाई करनी है। ऐसा होता है जब ना, जब भी ना मतलब फ्री टाइम में बैठे हो या कुछ काम कर रहे हो तो अपना कुछ काम ऐसा होता है ना जिसका ना जैसे हमने आज सोच के बैठा है कि आज हम इसको करेंगे और हमने मतलब कि उस टाइम भूल ही जाते हैं। ऐसा मतलब कि मेरे साथ तो होता है, बहुत बार हो चुका है कि जो मैं करने को सोचती हूँ ना कि हाँ मैं अभी जिस काम में बिजी होती हूँ ना और उस टाइम मुझे उस कोई भी काम है ना उसका ध्यान आ जाए कि हाँ चलो उसको भी करना है, तो मुझे होता क्या है कि मैं उस टाइम तो मैं भूल जाती हूँ। पता है आपको, मैं उस टाइम वो काम करना मैं भूल जाती हूँ। फिर जैसे कि मतलब कि नहा धो लिए और काम से मतलब कि फ्री हुए और फिर आ, जब बेड पे आते हैं मतलब कि थोड़ा रेस्ट करते हैं, मतलब कि थोड़ा सा बेड रेस्ट कर लेते हैं ना काम काम करने के बाद, फिर ध्यान आ जाता है अरे यार वो काम किया तो हमने तो किया ही नहीं, मतलब कि वो तो काम हमारा रह ही गया, अरे इतनी जल्दी कैसे मिस कर दिया, इतनी जल्दी कैसे भूल सकते हैं। तो ये ऐसा हो जाता है, है ना। तो मतलब कि मेरे साथ क्या नॉर्मली हम सभी के साथ, आपके साथ भी होता होगा, तो मेरे साथ भी ये हो ही जाता है कि है ना, मतलब जो काम ना करना था वो अच्छा सडनली मतलब कि भूल ही जाते हैं और फिर अचानक से याद आता अरे यार हमें तो वो काम करना था, हम भूल कैसे गए, है ना। तो ऐसा ही मेरे साथ हुआ था। आपको बता दूं वो मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ आपसे इतनी देर से, मतलब इस टॉपिक के ऊपर आपसे बात करे जा रही हूँ, किस किस लिए किए जा रही हूँ, किस रीज़न से। <laughs> तो मैं बता दूँ आपको लगभग पाँच छः दिन हो गए हैं मैंने ये सीढ़ियाँ नहीं झाड़ी हैं। <laughs> आप भी हंस रहे होंगे पाँच छः दिन तो अब से सीढ़ी नहीं झाड़ी। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि हाँ पाँच छः दिन, लगभग पाँच छः दिन हो गए हैं मैंने सीढ़ियाँ नहीं झाड़ी हैं, क्योंकि ना दो दिन मेरी तबीयत ख़राब रही थी, उस टाइम मैंने कर नहीं पाया था। फिर ना मैं मतलब कि सही हुई, काम तो मैं करती हूँ बट ना ये सीढ़ी वीढ़ी वाला मैंने नहीं कर पाया था। फिर उसके बाद ना मेरे को फंक्शन में चली गई थी, फिर ना दूसरे दिन लौटी तो मैंने कहा कि चलो ये सब करना है, फिर मैं उस दिन मैं भूल गई। तो आज मुझे पाँचवें छठे दिन मेरे को याद आया ये, तो मतलब मैंने ये कर लिए। मैंने कि और काम बाद में करूँगी, पहले चल इसी को साफ़ करना है मुझे, क्योंकि यही मैं भूल रही थी। तो इधर मैं कचड़ा चढ़ा भर लेती हूँ। तो ये देखिए सीढ़ियों पे इतना ज़्यादा हो गया है कचरा, क्योंकि नहीं खुला है ना, ये जो कवर नहीं है, मतलब कि एक होल टाइप होता है ना जो कवर होता है, कवर सीढ़ियाँ कवर हों, वो उस तरीके की सीढ़ियाँ कवर नहीं है, तो इधर बहुत ज़्यादा कचरा भरता ही रहता है। तो ये रहा मेरा लड्डू, इसको मैं प्यार से लड्डू बोलती हूँ। तो इसको मैं डस्टबिन में फेंक देती हूँ।
तो चलिए अभी दिखा देती हूँ, बड़ा अच्छा लग रहा है, एकदम साफ़ साफ़ हो गया ये देखिए, बहुत साफ़ हो गया है। सीढ़ियाँ देखिए, झाड़ के बिल्कुल साफ़ कर दी हैं, क्लीन कर दी हैं। तो चलिए अब चलती हूँ छत पे। तो थोड़ा सा मेरा मन किया कि चलो ना आ, ये नीचे काम बाद में करूँगी, पहले मैं थोड़ा सा रील वील बना लेती हूँ, शॉर्ट वॉर्ट बना लेती हूँ, क्योंकि आ, मेरा मन था कि मैं थोड़ा शॉर्ट वॉर्ट बना लूँ। मैंने शॉर्ट <laughs> देख लीजिए, शॉर्ट भी ऐसी बनाने के लिए मैं बैठ गई, मैं नहाई भी नहीं थी। तो ये मैं नहाई नहीं हूँ, शाम को ही मैंने मेकअप वगैरह किया था ना, तो ये काजल वगैरह देखा आपने आंखों में फैल रहा है, तो मैं नहाई नहीं हूँ। और इधर मैं शॉर्ट वॉर्ट ने बनाने लगी थी। तो ये वाली साड़ी में शॉर्ट आए भी होंगे आपके पास। तो शॉर्ट वॉर्ट बना के मैं उधर से निकल आई थी, छत पर से आ गई थी और वहाँ पर थोड़ी बैठ गई थी, क्योंकि काम करते रहो ना तो मतलब कि खुले की हवा तो खुली जैसी होती है, मतलब कि छत पे चारों तरफ से एकदम ठंडी ठंडी हवा लगती है सुबह की टाइम में। दोपहर को तो भाई लू चलती है, दोपहर का तो कुछ कहना ही नहीं है, लू चलती है बहुत ज़्यादा। तो चलिए मैं आ गई थी यहाँ पर और रोटियाँ वोटियाँ भी मैंने कर ली है। अब आती है रोटी चुपड़ने की बारी। तो रोटियों को मैं टिफ़िन के अंदर चुपड़ के रख देती हूँ। वैसे तो ना देखा जाए फ्रेंड्स ना, जैसे गर्मियों में ज़्यादातर रूम में ही रहते हैं और रूम से जैसे एसी में हुए हैं, भाई मेरे पास तो एसी नहीं है, मेरे तो जैसे तैसे कूलर इस साल ही मतलब कि एक साल हो पाया है, आपके सामने आया था वो वाला वीडियो मैंने आपके साथ भी शेयर किया था, जो कूलर आया था उसका मैंने वीडियो आपके पास लेकर आई थी। तो वो ना इस बार आ पाया है मेरा कूलर, क्योंकि पहले जो कूलर था ना वो बहुत जल्दी ख़राब हो गया था। आपने देखा है प्लास्टिक बॉडी का वाइट वाला, अभी छत पे देखा होगा जब मैं रील बना रही थी उधर, शॉर्ट बना रही थी मैं, तो वो वाला वाइट वाला ख़राब हो गया था पहले। आ, ऐसा होता है ना कि जैसे आ, अब ये प्लास्टिक जो अभी है ना कूलर की प्लास्टिक बॉडी आ रही है, ये तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कमरे को एकदम ठंडा कर देंगे, बिल्कुल कूल। ऐसी हवा तो मैंने कभी नहीं खाई, सच्ची कसम से इस तरीके की हवा मैंने बिल्कुल नहीं खाई थी पहले। मतलब वो ना एकदम ना रूम को एकदम ठंडा कर देता है, बिल्कुल ठंडा, जैसे लगता है कि एसी में लेटे हों, एसी में हों, इस तरीके के लगता है। और पहले वाले ना कूलर आवाज़ करते तो ये लगता है कोई Bullet आ गई है इस तरीके की। और एक मतलब कि कोई भी नीचे ना द्वार पे आ जाए, बुलाता रहे, सुन लो भाई सुन लो मेरी आवाज़ सुन लो, कोई मांगने वाले आटा या फिर कोई खाना जिसको भूख लगी है ना वो खाना मांगते कुछ भी नहीं सुनाई देगा, या फिर अपने हस्बैंड ही मतलब कि बुलाते रहे चिल्लाते रहे, और फिर आते भाई गुस्सा पारा सातवें आसमान पे चढ़ा हुआ, कब से मैं आवाज़ दे रहा था और मतलब कि सुनाई नहीं लेता। और मैंने कि आपने जो Bullet ठाड़ी कर ली है, मतलब कि खड़ी कर ली है घर में लाके Bullet, उसकी आवाज़ के आगे आपकी आवाज़ मुझे नहीं सुनाई देती है। पहले के कूलर ऐसे थे, मतलब कि साल भर चला या फिर छः महीने चला, साल भर तो मतलब कि कहने का मतलब ये है छः महीने ही चलता है। छः महीने में से बता दूँ पाँच चार पाँच महीने चलता है।
और जब ना आप ना नेक्स्ट ईयर निकालोगे तो उसकी आवाज़ यूँ होगी धू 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 करके मतलब कि ये लगता है कि गली में भाई कोई Bullet आया है है ना, जो धाड़ धाड़ करके निकल रही हो, धाड़ धाड़ करके इधर से उधर। तो मतलब कि कोई भी बंदा बुलाता रहे, कोई भी बच्चा बुलाता रहे, हस्बैंड ही बुलाते रहे, और वही नहीं सुनाई पड़ती। फिर मैंने तौबा कर ली, ना, मुझे नहीं रखना है। ये मतलब कि मेरे को कुछ नहीं ना कुछ या तो सही करा के दो, या फिर ना ये बाहर में जाने दो। तो मतलब हुआ क्या था, मैं बताऊँ आपको। कहते ना <laughs> मेरा ही मतलब कि कोसा लग गया उसको। तो एकदम से लाइट अचानक सी आई और उसमें से आवाज़ आती है पटाख पटाख, यानी कि उसके अंदर के जो कूलर के अंदर के जो तार थे ना बटन वाले, वो ही जल गए। और मैंने देखा और ये कूलर क्यों नहीं चल रहा है? तो उसके जहाँ पे पॉइंट थे ना, उधर मतलब कि काला काला सा धुआँ जैसा उड़ा हुआ था, जैसे धुआँ उड़ता है ना, उसकी परछाई सी बन जाती है धुएँ की तो वो बनी हुई थी उसके ऊपर, काला काला हो रखा था। मैंने कि लो भाई, हो गया इसका काम ख़त्म, होगी Bullet ठंडी पड़ गई आपकी। <laughs> तो <coughs> तब से लेके मैं बता दूँ, उस बात को हो गए हैं लगभग पाँच साल हो गए। तो पाँच साल पहले की मैंने ये बात बताई थी आपको। तो पाँच साल पहले वो कूलर ख़राब हुआ था, फिर मेरे घर पे कूलर नहीं है, ओनली में फर्राटा होता है ना, जो फर्र फर्र करता है ना, वो वाला फर्राटा। और सीलिंग फ़ैन से अपने काम चला रही हूँ, और लग रहे लू के थपेड़े, अरे सहन कर रहे भाई, चलो कोई नहीं। फिर आया है ये नया मॉडल आया कोई कूलर ना, मैं ऐसा देख के आया हूँ मेरी जो में, और मेरी जो मैं ये सब मैंने कूलर देखा बीस हज़ार का पूरा क्या नाम, मेरी होम ही ठंडा कर दिया। जहाँ पे मतलब कि दूल्हा दुल्हन का स्टेज वगैरह लगा होता है ना, उधर ना कूलर लगे हुए हैं और वो पूरा ठंडा कर दिया इसने, तो बहुत बढ़िया आ रहा है। तो मैंने किया अच्छा, तो फिर ना लेकर आओ, तो फिर लेकर आए थे। लगभग ना इसका आठ साढ़े आठ नौ हज़ार के लगभग का प्राइस था उस टाइम में, मतलब कि पिछले साल का बोल रही हूँ, लास्ट ईयर का। तो उस टाइम में लेकर आए थे। तो वास्तव में मतलब कि जो इतने मैंने कूलर देखे हैं, इतने मतलब कि मायके में भी और यहाँ पर भी, तो उनके आगे तो मतलब कि <coughs> मतलब कि इसके आगे तो वो कुछ भी नहीं है। इतनी ठंडा हवा देता है, यहाँ तक कि मुझे खांसी जुकाम भी ना, ये देख लीजिए <laughs> ये कैमरे के पास आ गई है, ये देख रही है पता नहीं ये क्या चीज़ है। और मैं इसको बहुत सोच रही थी, मैंने कि बेटा मान जा, स्टैंड पर से गिर जाएगा गिर जाएगा गिर जाएगा। फिर ना अंदर रूम में गई और वहाँ से बोतल लेकर आई और फिर ना बोलती है कि मम्मा, मतलब कि पानी को मम्मा कह के बोलती है ये। फिर मैंने इसको बिठा लिया, थोड़ा सा मैंने इसको लाड प्यार किया और मैंने इसको बोला कि स्कूल जाओगी? तो बोलती है आ आ, बस इतना बोल दो, स्कूल का नाम ले दिया, बस आ आ आ आ इसका चालू हो जाएगा। मतलब कि स्कूल का नाम लेती, पाठशाला इसकी चालू। और किससे शुरू होती है? आ आ से ख़त्म हो, आ आ से शुरू होती है, ई ई पे ख़त्म हो जाती है, बस। तो मैं आपको बता दूँ, ये अभी पौने दो साल की हुई है, ये पौने दो साल की होगी है ये।
तो काम भी करती रहती हूँ। ये बोल रही मेरी ना मतलब कि हाथ में लाड करो तो मतलब हाथ में इसके मैं लाड वाड कर रही हूँ। तो ऐसा ही होता है मम की ममता। तो बाबू तो इसका जो मिट्टी वाला खिलौना था ना वो टूट गया था। तो ये कह रही, ये मेरे को बोलने में लगी हुई थी, बाबू बाबू कहाँ है बाबू? तो मैंने की बेटा वो तो टूट गया है मिट्टी वाला खिलौना। मेले में गई थी तब मैं लेकर आई थी, तो वो ना गिर गया। मिट्टी के खिलौने ज़्यादातर टूट ही जाते हैं। तो फिर मैंने इसको बोल दिया बोतल है ना रूम में रख के आ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ ब्लॉग अच्छा।